अगर आप भी अपने रोल के हिसाब से CS rank में रैंक पुश करने के लिए एक बेस्ट कैरेक्टर कॉम्बिनेशन ढूंढ रहे हैं तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही ज्यादा काम की होने वाली है, क्योंकि इस वीडियो में अभी के टाइम में CS mode के लिए चार सबसे ज्यादा बेस्ट कैरेक्टर कॉम्बिनेशन बताने वाला हूँ। जो भी कॉम्बिनेशन आपको सबसे ज्यादा सूट करेगा उसे आप यूज कर लेना। तो हमारा सबसे पहला कॉम्बिनेशन है मेरे टाइप के प्लेयर्स के लिए, जो कि ज्यादातर रश करने के साथ साथ ग्रेनेड का भी यूज करते हैं। तो इस कॉम्बिनेशन की एक्टिव स्किल में आपको यूज करनी है होमर कैरेक्टर का स्किल। अभी के टाइम में ना एक नीडर एंड रशर के लिए होमर बहुत ही ज्यादा बढ़िया कैरेक्टर है। इसका ड्रोन जब किसी भी एनिमी को हिट करता है ना तो उसका movement speed and firing rate बहुत ही ज्यादा कम हो जाता है, जिसके बाद आप चाहो तो उस एनिमी के ऊपर आप रश भी कर सकते हो या फिर अगर आपके पास ग्रेनेड होता है तो आप ग्रेनेड करके भी उसे नॉक कर सकते हो। अब इस कॉम्बिनेशन के जो तीन पैसिव कैरेक्टर्स है ना, इसमें आपको सबसे पहले स्लॉट में यूज करनी है मोको कैरेक्टर का स्किल। होमर के साथ जब आप मोको को यूज करोगे ना तो जिस भी एनिमी पे ड्रोन हिट करेगा ना उस एनिमी का लोकेशन आपको 6.5 सेकंड तक पता चलता रहेगा। एंड जब आपको एनिमी का लोकेशन पता चलता रहेगा तो आप कितनी आसानी से उसके ऊपर ग्रेनेड करके या फिर रश करके खत्म कर सकते हो। अब सेकंड स्लॉट में आपको यूज करना है जोसेफ कैरेक्टर का स्किल। जोसेफ कैरेक्टर ना अभी के टाइम में CS mode के लिए बहुत ही ज्यादा बढ़िया पैसिव कैरेक्टर है। जब आप जोसेफ कैरेक्टर का यूज करोगे तो अगर आपके ऊपर कोई एनिमी A124 का स्किल या फिर होमर का ड्रोन भी छोड़ देता है ना तो वहां पर ना तो आपका कैरेक्टर का स्किल ब्लॉक होगा एंड ना ही आपका movement speed and firing rate slow होगा होमर की वजह से। एंड साथ ही अगर एनिमी मोको लगा के भी आपके ऊपर फायर कर रहे हैं ना तो आपके ऊपर उस एनिमी का मोको का टैग शो नहीं करेगा, यानी कि आपका लोकेशन एक्सपोज नहीं होगा। एंड इसी के साथ अगर आपको डैमेज पड़ जाता है ना तो 5 सेकंड्स के लिए आपका मूवमेंट स्पीड 10% ज्यादा फास्ट हो जाएगा, जिससे कि अगर आपके ऊपर कोई एनिमी फायर करता है तो वहां से आप काफी आसानी से उसके ऊपर रश भी कर सकते हो या फिर आप वहां से बच के भी निकल सकते हो। अब जो लास्ट स्लॉट है इसमें आपको ऑब्वियसली यूज करनी है एलाइट एल्वारो का स्किल। एलाइट एल्वारो की वजह से आपके ग्रेनेड का जो इंपैक्ट रेडियस होता है ना वो भी बढ़ जाता है एंड इसी के साथ आपका ग्रेनेड से जो डैमेज पड़ता है ना एनिमी का वो भी बढ़ जाता है, जिसकी वजह से एनिमी एक ही ग्रेनेड में काफी आसानी से नॉक हो जाता है। अब जो सेकंड कैरेक्टर कॉम्बिनेशन है वो एक बहुत ही ज्यादा बैलेंस्ड कॉम्बिनेशन है। इसे आप सब खासकर रैंडम प्लेयर्स के साथ रैंक पुश करते टाइम यूज कर सकते हो। तो बात करें इस कॉम्बिनेशन के एक्टिव कैरेक्टर के बारे में तो इसमें आपको यूज करना है ओरियन कैरेक्टर का स्किल। ओरियन का स्किल यूज करने पे आपको किसी भी टाइप का डैमेज नहीं पड़ता है एंड साथ ही अगर आप किसी एनिमी के आसपास होते हैं तो 3 सेकंड्स के अंदर आप उस एनिमी को लगभग 30 का डैमेज दे सकते हो। एंड ओरियन की इस एबिलिटी की वजह से शॉर्ट रेंज में क्लचेस निकालना काफी ज्यादा इजी हो जाता है। अब इसके पैसिव कैरेक्टर्स में आपको सबसे पहले यूज करना है मिगुएल कैरेक्टर का स्किल। अगर आपको ओरियन को अनलिमिटेड टाइम यूज करना है तो आपको मिगुएल का यूज करना ही पड़ेगा, क्योंकि मिगुएल की वजह से जैसे आप किसी भी एनिमी को नॉक करते हैं ना तो आपको फटाक से 200 EP मिल जाता है। एंड आपको तो पता ही है कि ओरियन का स्किल आप तभी यूज कर सकते हैं जब आपके पास मिनिमम 150 का EP होता है। तो ओरियन एंड मिगुएल एकदम जय वीरू जैसे हैं, आपको एक के साथ दूसरे का यूज करना ही है। अब जो सेकंड पैसिव कैरेक्टर है इसमें आपको यूज करना है जोसेफ कैरेक्टर का स्किल। एंड जो थर्ड पैसिव कैरेक्टर है इसमें आपको यूज करना है सूजी कैरेक्टर का स्किल। सूजी कैरेक्टर अभी के टाइम ना काफी ज्यादा बढ़िया कैरेक्टर है CS mode के लिए। इसका यूज करने पे जब भी आप किसी भी एनिमी को किल करोगे ना तो आपको एक्स्ट्रा कॉइन्स मिलेंगे, जिससे कि सेकंड राउंड में ही आप अच्छे गन्स परचेस कर सकते हो। एंड इस कॉम्बिनेशन के पेट में आपको सिर्फ और सिर्फ ओटेरो पेट का ही यूज करना है, क्योंकि इसकी वजह से जब आप कोई भी हीलिंग आइटम यूज करते हैं ना, जैसे कि कोई मेडकिट हो गया, तो जितना भी HP आपको मिलेगा ना मेडकिट से उसका 60% आपको ईपी भी मिलेगा, जिससे कि हील करने के साथ ही आपका ओरियन भी चार्ज हो जाएगा। तो ये वाला कॉम्बिनेशन यूज करने पे ना आप काफी ज्यादा इंटेंस से इंटेंस सिचुएशंस को भी हैंडल कर पाओगे। एंड आप तो जानते ही हैं कि रैंडम लोगों के साथ खेलते टाइम आपके साथ कितनी बार 1v2, 1v3 या फिर 1v4 का भी सिचुएशन आ जाता है, तो वैसे टाइम में आपको बहुत ही ज्यादा हेल्प करेगा। अब जो थर्ड कॉम्बिनेशन है वो है खासकर रशर्स के लिए। इस कॉम्बिनेशन की एक्टिव स्किल में आपको बिना डाउट के यूज करना है तात्सुया कैरेक्टर का स्किल, क्योंकि तात्सुया कैरेक्टर ही रशर्स के लिए सबसे ज्यादा बेस्ट कैरेक्टर है। इसकी वजह से आपको लगातार 3 स्प्रिंट बूस्ट मिल जाते हैं, जिसका यूज करके आप बहुत ही जल्द एनिमीज के एरिया में जाकर उनको सरप्राइज करके या फिर उन्हें ग्रेनेड से भी खत्म कर सकते हो। साथ ही अगर आप 2-3 एनिमीज के बीच में फंस जाते हो तो आप तात्सुया का यूज करके काफी आसानी से वहां से निकल सकते हो। एंड और तो और इसका यूज करके आप काफी आसानी से फ्लैंक भी कर सकते हो। अब इस कॉम्बिनेशन के जो तीनों पैसिव स्लॉट्स है, इसमें आपको सबसे पहले यूज करना है जोसेफ कैरेक्टर का स्किल, फिर आपको सेकंड स्लॉट में यूज करना है जोटा कैरेक्टर का स्किल। जोटा खासकर रशर्स के लिए बहुत ही ज्यादा बढ़िया कैरेक्टर है, क्योंकि इसकी वजह से जब भी आप किसी भी एनिमी को नॉक करते हैं ना तो आपको वहां पे 20% HP recover हो जाता है, यानी कि किसी भी एनिमी को नॉक करने के बाद आपको आराम से 40 का HP मिल जाएगा। एंड साथ ही अगर आप किसी एनिमी को डैमेज भी करते हैं ना तो वहां पे भी आपको थोड़ा बहुत HP मिल जाता है। अब इसके बाद थर्ड स्लॉट में अगर आपको और भी ज्यादा मूवमेंट स्पीड चाहिए तो आप किल्ली का यूज कर सकते हो, या फिर अगर आप नेडिंग करते हो तो आप अलवारो का यूज कर सकते हो। एंड आप चाहो तो ओथो का भी यूज कर सकते हो, जिसकी वजह से जब भी आप किसी भी एनिमी को डैमेज करोगे ना तो उसके आसपास अगर कोई भी एनिमी होता है ना तो उसका लोकेशन आपको पता चल जाएगा, उन सभी के ऊपर मार्क आ जाएगा। एंड साथ ही ना उनका मूवमेंट स्पीड भी 20% कम हो जाएगा, जिससे कि आपको उस एनिमी को मारना और भी ज्यादा आसान हो जाएगा। अब जो लास्ट कॉम्बिनेशन है वो है सपोर्टर रोल के लिए। तो इस कॉम्बिनेशन के एक्टिव स्किल में आपको यूज करना है दिमित्री कैरेक्टर का स्किल। दिमित्री की वजह से 12 सेकंड्स के अंदर अगर आप या फिर आपके टीममेट्स इसके रेडियस के अंदर नॉक हो जाते हैं तो आप काफी आसानी से सेल्फ रिवाइव हो सकते हैं। एंड रिवाइव होने के साथ साथ इसकी वजह से उन 12 सेकंड्स तक आपको 10-10 HP करके टोटल 120 का HP मिलता रहता है, यानी कि इसकी इस एबिलिटी की वजह से आप काफी आसानी से रिवाइव होने के बाद अपने आप को हील कर सकते हो। अब बात करें पैसिव कैरेक्टर्स की, तो आपको सबसे पहले स्लॉट में यूज करनी है सोनिया कैरेक्टर का स्किल। सोनिया की वजह से जब आपको कोई एनिमी पूरा डैमेज कर देता है तो आप वहां पे मरते नहीं है, आपको 3 सेकंड्स के लिए समझ लो जैसा जीवन दान मिल जाता है। एंड अगर आप उन 3 सेकंड्स के अंदर किसी भी एनिमी को फिनिश कर देते हो ना तो आप वहां पे बच जाते हो। तो सोनिया आपको अगेन काफी सारे इंटेंस सिचुएशंस में बहुत ही ज्यादा हेल्प करती है। अब इसके बाद जो सेकंड स्लॉट है इसमें आपको यूज करना है थीवा कैरेक्टर का स्किल। थीवा की वजह से ना आप अपने टीममेट को सिर्फ एक ही सेकंड में रिवाइव करा सकते हो। एंड देखो अगर आपके 2-3 टीममेट्स एक ही जगह पे नॉक हो गए तो वहां पर अगर आप दिमित्री लगा देते हो ना तो थीवा की वजह से आपके सारे टीममेट्स एक ही सेकंड में रिवाइव हो जाएंगे। एंड रिवाइव होने के साथ साथ बिना कुछ करे उनको 3 सेकंड्स के अंदर 60 HP मिल जाएगा। तो आप इस कैरेक्टर की अहमियत समझ सकते हो कि ये कैरेक्टर आपको कितना ज्यादा हेल्प करता है CS mode में। अब जो लास्ट स्लॉट है इसमें आप नैरी का यूज कर सकते हो, जिसकी वजह से आपके ग्लोअल का ड्यूरेबिलिटी काफी ज्यादा बढ़ जाता है, जैसे कि आप अपने टीममेट को पैक करके काफी आसानी से रिवाइव करा सकते हो। एंड अगर आपको नैरी का यूज नहीं करना है तो आप इसके जगह पे जोसेफ, लूना या फिर हयाटो का भी यूज कर सकते हो। तो यार यही थे 4 कॉम्बिनेशन जो कि अभी के टाइम में CS mode में रैंक पुश करने के लिए सबसे ज्यादा बेस्ट है। आपको आपके रोल के हिसाब से जो भी कॉम्बिनेशन सबसे ज्यादा सूट करता है ना उसे आप यूज कर लेना, आपको काफी ज्यादा हेल्प मिलेगा। एंड अगर आप हमारे गिल्ड में आना चाहते हैं तो स्क्रीन पे आपको गिल्ड UID दिख रही होगी, इसे कॉपी करके आप गिल्ड में रिक्वेस्ट भेज देना। एंड साथ ही आप इस वीडियो को कमेंट सेक्शन में भी अपनी UID को लिख देना। अब अगर आपको CS में रैंक पुश करने की टिप्स चाहिए तो आप लेफ्ट वाली वीडियो को देख सकते हो। एंड वहीं अगर आपको सही तरह से ग्रेनेड का यूज करना सीखना है तो आप राइट वाली वीडियो को देख सकते हो। एंड अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे एक लाइक जरूर कर देना।
एंड अगर आप हमारे चैनल पर नए तो इसे सब्सक्राइब कर देना। तो तब तक के लिए बाय बाय, मिलते हैं एक और वीडियो में।